गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है allotropes of phosphorus. Phosphorus nitrogen family से बिलोंग करता है। नाइट्रोजन के जस्ट नीचे आता है phosphorus, जिसका एटॉमिक नंबर, जिसको हम डिनोट करते हैं पी से, और इसका एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टीन। phosphorus के तीन allotropes होते हैं, वाइट phosphorus, रेड phosphorus और ब्लैक phosphorus. तो सबसे पहले आइए हम बात करते हैं वाइट phosphorus की। वाइट phosphorus को हम पी फोर यूनिट में होता है, जैसे आपका नाइट्रोजन एन टू में होता है, ऑक्सीजन ओ टू में होता है, कार्बन आपका टेट्रावेलेंट होता है, वैसे ही जो phosphorus होता है वो पी फोर यूनिट में होता है। ये अरेंज्ड इन टेट्राहेड्रल फॉर्म में, ये टेट्राहेड्रल फॉर्म में अरेंज होते हैं, दो प्लेन में, एक प्लेन से बाहर की तरफ और एक प्लेन से पीछे की तरफ, ठीक है। लेकिन अगर इसमें एक phosphorus का दूसरे phosphorus में जो एंगल बनता है उसको देखें तो ये सिक्सटी डिग्री होता है, और हर phosphorus के पास एक एक लोन पेयर बचा है। क्यों? क्योंकि ये नाइट्रोजन फैमिली का है तो ये तीन बॉन्ड बनाते हैं, वन टू थ्री एक लोन पेयर। इस phosphorus का देखिए वन टू थ्री एक लोन पेयर। इस phosphorus में देखिए वन टू थ्री एक लोन पेयर। इस phosphorus का देखिए वन टू थ्री एक लोन पेयर। ये जो phosphorus होता है आपका P four white phosphorus, it react with N A O H to give phosphine gas. Phosphorus जब N A O H sodium hydroxide के साथ रिएक्शन करता है in the presence of water तो ये फॉस्फीन गैस बनाता है। मतलब ये फॉस्फीन प्रिपेयर करने का भी एक बहुत बेस्ट मेथड होता है लैब में, ठीक है। और दूसरा क्या बना लेता है आपका सोडियम मेटाफॉस्फीन। वाइट phosphorus जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो ये बना लेता है पी फोर ओ टेन। अब बात करते हैं रेड phosphorus की। रेड phosphorus क्या होता है? It obtain from white phosphorus. जो हमारा वाइट phosphorus होता है सिर्फ वही नेचर में एग्जिस्ट करता है, और वाइट phosphorus से हम रेड phosphorus और ब्लैक phosphorus बनाते हैं। तो जब हम वाइट phosphorus को 573 केल्विन के आसपास हीट करते हैं in the presence of C O two तो हमें मिलता है P four red, red phosphorus मिलता है। Okay, it exist in P four unit but all units are joined together by covalent bond to give polymeric chain structure. अगर आपने नोटिस किया होगा तो ये जो आपका वाइट phosphorus था ये सिंगल यूनिट होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप रेड phosphorus की बात करेंगे तो हर एक phosphorus की जो यूनिट होती है वो आपस में कोवेलेंटली क्या हो जाते हैं, बाइंड हो जाते हैं। देखो हर phosphorus के पास क्या है, लोन पेयर है।
ये वाला लोन पेयर और ये वाला लोन पेयर आपस में शेयर करके क्या बन रहे हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बना ले रहे हैं। तो वही मैंने लिखा है कि all units are joined together by covalent bond to give polymeric chain structure. अगर ब्लैक phosphorus की बात करें तो it exist in two form, एक होता है आपका अल्फा ब्लैक, दूसरा होता है बीटा ब्लैक। इसको भी हम क्या करते हैं, वाइट phosphorus से हमने रेड phosphorus बनाया और जब रेड phosphorus को हम eight, eight zero three kelvin के आसपास सील्डेड ट्यूब में, मतलब एक बंद ट्यूब में हम इसको हीट करते हैं तो हमें अल्फा ब्लैक phosphorus मिलता है। और उसी, और जब वाइट phosphorus को हम 473 केल्विन में और 4000 से लेके 12000 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे जब हम इसको हीट करते हैं तो हमें बीटा ब्लैक phosphorus मिलता है। अल्फा हमको किससे मिल रहा है, रेड phosphorus से, बीटा हमको किससे मिल रहा है, वाइट phosphorus से। जो हमारा ब्लैक phosphorus होता है ये ग्रेफाइट टाइप का स्ट्रक्चर होता है, जैसे ग्रेफाइट लेयर्ड स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है, वैसे ही ये हमारा जो ब्लैक phosphorus होता है ये भी ग्रेफाइट की तरह लेयर्ड स्ट्रक्चर बना लेता है। तो I hope आपको allotropes ऑफ phosphorus समझ में आया होगा, ठीक। Thank you.